आप सभी का सुवा कातिन लोग टेक चैनल पर और सब्सक्राइब कीजिए लोग टेक चैनल को इस एड बटन को दबाकर और साधे साथ इस बेल आइकन को भी प्रेस्ट कर दीजिए हमारा लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए Hello and welcome friends और आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा पांच ऐसे बी रिजन जिसकी वज़ेसे आपको Xiaomi Redmi Note 5 Pro नहीं लेना चाहिए So friends आज आप इस वीडियो को देखते रहेजाएगा So friends without resting any more time let's get started Friends आप सब्सक्राइब के एक बार फिर सब्सक्राइब कर देखते हैं अगर आप इस वीडियो को देखते हैं तो ज्यादा बहतर रहेगा Friends यहाँ पर अगर आप इन रिजन से मतलब कि जो हम आपको इसके अंदर प्रॉब्लम्स बताऊंगा इसके साथ मैं एगरी करते हैं जो है यहाँ पर इसका उप्रेटिंग सिस्टम है यानि एक Android Nougat का जो कि Xiaomi का MIUI 9 है जो कि एक पॉसिटिव पॉइंट है बट यहाँ पर इसके साथ में एक नेगेटिव पॉइंट है जो कि है Android Nougat 7.1 यहाँ पर इसको Android Oreo का अपडेट जो है मिलेगा या नहीं मिलेगा इसके जो कोई confirmation नहीं है बट फ्रेंस यहाँ पर Xiaomi अपनी हर एक डिवाइस में एक Benjo Royce अपडेट देता है तो यहाँ पर आपको Android Oreo का अपडेट देखने को मिल जाएगा बट प्रोब्लम यह है कि अगर यह आपको Android Oreo के साथ में मिलता है आपको Android P का अपडेट देखने को मिल जात है अगर हम इसे compare करते है Mi के A1 से मी का जो यानि के A1 है उसका camera फार बेटर है Xiaomi Redmi Note 5 Pro से बिकोज महाँ पर जो एक जूम मिलता है और dual Megapixel प्लस dual Megapixel का support देखने को मिल जाता है यहाँ पर Xiaomi Redmi Note 5 Pro में जो आपको dual camera setup देखने को मिलता है बट यहाँ पर 13 Megapixel प्लस 5 Megapixel का support मिलता ह जो second camera है वो सिफ उसी depth यानि के portrait modes जो bulky effect होता है पीछे का background blur effect सिर्फ उसी के काम आएगा बट यहाँ पर अगर हम compare करते है Xiaomi Mi A1 से यहाँ पर Mi A1 का camera है फार बेटर है अगर आप उससे portrait shots capture करते हैं तो काफी जादा मतलब जो looking है एदम आपको DSLR वाली आएगी क्योंकि उसमें जो two x zoom है वो एक hardware के through जो उन्होंने portrait mode बना हुआ है जबकि यहाँ पर software base है so friends अगर आपको portrait modes capture करना ज्यादा पसंद तो मैं आपको recommend नहीं करूंगा आप ले सकते Xiaomi Mi A1 अगर आप इस चीज को adjust कर सकते हैं क्योंकि यहाँ पर भी आपको portrait shots को option मिलता है बट इतना बहतर नही है तो फिर आप ले सकते है Xiaomi Redmi Note 5 Pro so friends यहाँ पर जो अगला option है वो है यहाँ पर इसके price range को ले करके क्योंकि Xiaomi की Note series में काफी expensive नहीं कह सकते हैं मतलब काफी जादा costly है बट यहाँ पर जो price range है वो काफी जादा रखी गई है Xiaomi Redmi Note 5 Pro की अगर 12,000 का भी होता 11,999 का जो 64GB और 4GB वे 3,999 रुपए यानि के लगबख 14,000 रुपए 4GB और 4GB और 4GB के variant की जो की in my opinion एक over price है काफी high price range है और यहाँ पर जो 6GB RAM मिल जाती है सिर्फ और 2GB का RAM का upgrade किया गया है और वो जो है 16,999 यानिके 17,000 रुपए का लगबख आपको market में देखने को मिल जाएगा जो की काफी जाद high price range है फ्रेंस मेरे हिसाब से अगर 6GB और 460GB internal storage जो variant है वो अगर 13,999 जाने के लगबख 14,000 रुपए होता तो शाद एक काफी अच्छे लेवल पर marketing करता बट यहां पर Xiaomi ने इसकी price है जो है लगबख 17,000 रुपए रखी है जो कि एक काफी over price range है बट फ्रेंस यहां पर negative points के स साथ साथ इसके अंदर काफी positive point है और जो मुझे सबसे अच्छा positive point रखा है वो है इसकी selfie यहां पर Xiaomi ने काफी focus रखा है इस बाश सेल्फी पे यहां पर 20 Megapixel की आपको selfie देखने को मिल जाएगी जो कि यहां पर selfie पर काफी focus रखा है मुझे काफी पसंद आई है क्योंकि इनक और अगर आप अब भी लेना चाहते है कोई Xiaomi की तरफ से device तो मेरे ख्याल से Xiaomi Redmi Note 5 जो है काफी एक बहतर option है 9999 रुपर में मैं wait कर रहा हूं sell का क्योंकि 22 February को जो है इसकी first sell start होने वाली है so मैं definitely इस device को जो है purchase करने वाला हूँ Xiaomi Redmi Note 5 को आप मुझे बताए कौन सा color जो है इसमे मुझे उसके हिसाब से सही नहीं लगा उससे बहतर जो है मुझे Xiaomi Mi A1 अच्छा लगा है तो मैं एक Mi A1 लेने के सोच रहा हूँ और यह तो मैरा पक्का है Xiaomi Redmi Note 5 इसे मैं definitely purchase करने वाला हूँ so friends यही ते रीजन अगर आप इन चीज को लेकर agree करते हैं तो आप इसे ले सकते हैं अगर आपको कोई सभी भी दीजन आपको बुरा लगा है so sorry दिल से sorry मांगता हूँ क्योंकि काफे सारे जो है इसे बहुत ही negatively ले ले लेते हैं friends यहां पर problems तो Xiaomi Redmi Note 5 में but इसकी price range देखकर के जो है मुझे काफी efficient मतलब काफी बहतर smartphone लग रहा है 10,000 रुपे में so friends आज की सबस्क्राइब में so see you next video signing out